नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू स्पोर्ट्स नॉलेज। तो गाइस आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आईएसएल 2021 से रिलेटेड और भी कुछ नए और इंपॉर्टेंट ट्रांसफर अपडेट के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस आज का हमारा सबसे पहला और बड़ा अपडेट निकल कर आया है भाई मुंबई सिटी एफसी के तरफ से। तो गाइस Hugo Boumous के साथ यहाँ पर मुंबई सिटी एफसी का डील डन हो चुका है अगले सीजन के लिए, और ये बात ट्रांसफर मार्केट इंडिया और गोल डॉट कॉम की तरफ से भी कंफर्म कर दिया गया है। तो बहुत दिन पहले ही मैंने आप लोगों को अपडेट्स दे दिया था कि Hugo Boumous Mumbai city FC में जाने वाले हैं, लेकिन गाइस अब मुंबई सिटी एफसी में Hugo Boumous पूरी तरीके से कंफर्म हो चुका है, यानी कि Hugo Boumous अगले सीजन में भी सर्जियो लोबेरा के अंडर में ही खेलने वाले हैं मुंबई सिटी एफसी की तरफ से। उसके बाद नेक्स्ट अपडेट निकल कर आया है भाई Sandesh Jhingan के बारे में। तो गाइस मार्कस ने यहाँ पर एक ट्वीट करके ये बता दिया है कि Sandesh Jhingan यूरोप में नहीं जाने वाले हैं और अगले सीजन में भी वो इंडिया में ही रहने वाले हैं। एंड गाइस आने वाले सीजन में वो इंडिया में कौन सा क्लबों की तरफ से खेलने वाले हैं वो यहाँ पर अगले सात दिन के अंदर ही Sandesh Jhingan कंफर्म कर देगा, यानी कि गाइस एक हफ्ते के अंदर ही Sandesh Jhingan अपना डिसीजन रिवील कर देगा कि अगले सीजन में वो कौन सा क्लबों में जाने वाले हैं। उसके बाद नेक्स्ट अपडेट निकल कर आया है भाई आईएसएल 2021 के लिए सारी टीमों का ट्रेनिंग ग्राउंड को लेकर। तो गाइस आईएसएल 2021 का ट्रेनिंग सेशन के लिए यहाँ पर सारी टीमों का ट्रेनिंग ग्राउंड कंफर्म कर दिया गया है। तो चलिए अब हम लोग देख लेते हैं कि कौन सा टीमों का ट्रेनिंग ग्राउंड कहां पर होने वाले हैं। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पर एफसी गोवा का ट्रेनिंग ग्राउंड होने वाले हैं पंचायत ग्राउंड साल्वाडोर दो मुंडो। उसके बाद बेंगलुरु एफसी का ट्रेनिंग ग्राउंड होने वाले हैं Dempo academy ground. Kerala Blasters FC का ट्रेनिंग ग्राउंड होने वाले हैं Mapusa Peddem sports complex. Jamshedpur FC का ट्रेनिंग ग्राउंड होने वाले हैं सांगोल्डा पंचायत ग्राउंड। उसके बाद गाइस हैदराबाद एफसी का गुइरिम स्कूल ग्राउंड और नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी का ट्रेनिंग ग्राउंड होने वाले हैं कैंडोलिम पंचायत ग्राउंड। उसके बाद एटीके मोहन बागान का ट्रेनिंग सेशन होने वाले हैं बेनाउलिम ट्रिनिटी ग्राउंड और चेन्नई एफसी का ट्रेनिंग ग्राउंड होने वाले हैं उतोरदा एसएजी ग्राउंड। और गाइस नागोआ पंचायत ग्राउंड के अंदर ट्रेनिंग सेशन होने वाले हैं मुंबई सिटी एफसी का और Odisha fc के ट्रेनिंग सेशन होने वाले हैं एसएजी ग्राउंड बेतालबालिम। तो गाइस यहाँ पर बहुत ही अननोन जगहों का नाम दिया गया है और इन जगहों का नाम लेने में अगर मेरा कोई गलती हो गया तो थोड़ा एडजस्ट कर देना, क्योंकि गाइस यहाँ पर बहुत ही अननोन जगहों का नाम दिया गया है। उसके बाद गाइस नेक्स्ट अगर ट्रांसफर न्यूज के अंदर चेन्नई एफसी के बारे में बात किया जाए तो गाइस चेन्नई एफसी ने यहाँ पर दो इंडियन डिफेंडर को ऑफिशियली कंफर्म साइनिंग कर लिया है, जिनमें से एक है भाई नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी से Regan Singh और Odisha fc से लालचुआन माउया फनाई। तो गाइस दोनों ही इंडियन डिफेंडर है, जिनमें से Regan Singh राइट बैक और फनाई लेफ्ट बैक के पोजीशन में खेलते हैं। और यहाँ पर इन दोनों को अगले सीजन के लिए चेन्नई एफसी एकदम पूरी तरीके से कंफर्म साइनिंग कर लिया है और दोनों के साथ ही चेन्नई एफसी का कॉन्ट्रैक्ट है 2021 साल तक के लिए। उसके बाद हमारा अगला अपडेट निकल कर आया है भाई जमशेदपुर एफसी की तरफ से। तो गाइस जमशेदपुर एफसी ने भी यहाँ पर दो नए यंग टैलेंट को साइनिंग कर लिया है, जिनमें से एक है भाई आइजोल एफसी से विलियम लालनुल फेला और सुदेवा एफसी का राइट विंगर भूपेंद्र सिंह। तो गाइस भूपेंद्र सिंह एक उन्नीस वर्षीय इंडियन राइट विंगर है, जिन्होंने स्पेन के अंदर सुदेवा एफसी के यूथ टीम के तरफ से खेला है।
तो गाइस इनको अब एकदम ऑफिशियल तरीके से कंफर्म साइनिंग कर लिया है जमशेदपुर एफसी अगले सीजन के लिए और भूपेंद्र सिंह के साथ जमशेदपुर एफसी का कॉन्ट्रैक्ट है 2023 तक। उसके बाद अगर बात किया जाए गाइस विलियम लालून फेना के बारे में, तो ये भी एक 25 वर्षीय इंडियन स्ट्राइकर है जिन्होंने इससे पहले आई लीग के अंदर आइजोल एफसी और मोहन बागान एथलेटिक क्लब के तरफ से खेला है। तो इनको भी एकदम ऑफिशियल तरीके से कंफर्म कर लिया है जमशेदपुर एफसी अगले सीजन के लिए और इनके साथ भी जमशेदपुर एफसी का तीन साल का डील है। और उसके बाद हमारा अगला अपडेट निकल कर आया है भाई ओडिशा एफसी के तरफ से। तो गाइस ओडिशा एफसी ने यहाँ पर इंटरेस्ट दिखाया है फॉर्मर इंग्लैंड इंटरनेशनल टीम का डिफेंडर स्टीवन टेलर के ऊपर। तो गाइस स्टीफन टेलर एक बहुत ही एक्सपीरियंस डिफेंडर है, इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं, एज ए सेंटर बैक ये खेलते हैं और इनका एज है 34। तो गाइस इनके अगर करियर की तरफ देखा जाए तो इन्होंने अपना क्लब करियर के अंदर बहुत ही जबरदस्त एक्सपीरियंस गेन किया है। इन्होंने गाइस प्रीमियर लीग के अंदर न्यूकैस्टल यूनाइटेड के तरफ से टोटल 195 मैचेस खेला है, जहां पर एक सेंटर बैक होने के बावजूद भी ये 12 गोल और 7 असिस्ट किया है। इसके अलावा इंग्लिश सेकंड टायर और थर्ड टायर लीग के अंदर भी इन्होंने बहुत सारा क्लबों की तरफ से खेला है। एमएलएस के अंदर भी इन्होंने पोर्टलैंड टिम्बर्स की तरफ से खेला है और गाइस ऑस्ट्रेलियन ए लीग में भी इन्होंने लगातार दो सीजन वेलिंगटन फियोनिक्स के तरफ से खेला है। वही अगर बात किया जाए इंटरनेशनल करियर के बारे में तो गाइस इंटरनेशनल करियर में भी इन्होंने अंडर 17 से लेकर अंडर 21 तक सभी उम्र लिहाज टूर्नामेंट में इंग्लैंड की तरफ से खेला है। और इसके अलावा स्टीवन टेलर इंग्लैंड का इंटरनेशनल फ्रेंडली मैचेस और वर्ल्ड कप क्वालिफायर स्क्वाड में भी शामिल था। तो गाइस बहुत ही शानदार एक डिफेंडर है Steven Taylor. Australian A League के अलावा इन्होंने प्रीमियर लीग में भी बहुत ही अच्छा खासा एक्सपीरियंस गेन किया है। और गाइस ये साइनिंग अगर कंप्लीट हो जाते हैं तो ये ओडिशा एफसी की तरफ से एक बहुत ही बड़ा साइनिंग हो सकते हैं। चलिए आगे जाकर अगर इसके बारे में कुछ भी अपडेट निकल कर आते हैं तो मैं आप लोगों को जरूर इन्फॉर्म कर दूंगा। और आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छे लगे तो एक छोटा सा लाइक जरूर कर देना और चैनल पर अगर नए आए हो तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके साथ में जुड़ी नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पर सेट कर लेना, ताकि आगे जाकर भी आईएसएल 2021 से रिलेटेड हर एक जानकारी आपको हमारे चैनल पर मिलता रहे। तो फिर मिलेंगे अगले एक नए फुटबॉल एपिसोड के साथ और तब तक के लिए बाय बाय।